Hello everyone, I am Siddharth. I welcome you at Physics Smasher. दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम लोग एक कन्वेक्स स्फेरिकल सरफेस यूज करके रिफ्रैक्शन कंसीडर करने जा रहे हैं, लेकिन अब की बार हमारे ऑब्जेक्ट जी एक डेंसर मीडियम में होंगे। अनलाइक द प्रीवियस केसेस जिनके अंदर हमारे ऑब्जेक्ट जी एक रेयरर मीडियम में होते थे, वो अब की बार जो formula आएगा ना वो भी डिफरेंट आएगा। इसके अलावा अब की बार हमारी रे ऑफ लाइट एक डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जाएगी, तो मतलब हमारी जो ray diagram बनेगी वो भी डिफरेंट बनेगी। और इन सभी चीजों का ख्याल रखना है, अगर इनमें से एक भी मिस होगी और पेपर में ये डेरिवेशन आ गई तो जीरो पक्का छपना है। इन सभी चीजों का ध्यान रखोगे पूरे नंबर पाओगे। और एक और जरूरी बात, जितने भी एंगल हम लोग इस वीडियो में डील करेंगे ना, वो सभी एंगल बहुत ही ज्यादा छोटे होंगे जैसे पिछली वीडियोस में थे। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं refraction from denser to rarer medium at a spherical refracting surface. दोस्तों सबसे पहले तो सारी रेस ना भूल जाओ, मानो कि हमारे पास एक सरफेस है और हम लोग यहां पर खड़े हैं। और मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि हम लोग हमेशा एक पर्टिकुलर सरफेस को रेयरर मीडियम से जज करेंगे कि वो कनकेव है या कन्वेक्स। तो इस सरफेस का एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू टू, बट ये डेंसर मीडियम है। लेकिन जो इसके बाहर सरफेस है ना, इसके आसपास जो सराउंडिंग है उसका एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू वन, और ये एक रेयरर मीडियम है। तो हम लोग हमेशा रेयरर मीडियम से देखेंगे। तो अगर मैं इस सरफेस को देखूं ना, मुझे ऐसा फील होगा कि मानो ये कन्वेक्स स्फेरिकल सरफेस हो। तो मैं उम्मीद करता हूं आप सभी को ये बात समझ आ गई होगी। मगर दोस्तों इस बार जो डिफरेंट चीज है ना वो ये है कि हमारे ऑब्जेक्ट जी अब की बार एक डेंसर मीडियम में पड़े हैं, unlike the previous videos in which the object was in the rarer medium. तो दोस्तों अब करना क्या, वो वही स्टेप्स लगाने हैं, वही रे डायग्राम्स बनानी है, लेकिन बनाने के तरीके अलग होंगे, जज्बात बदल जाएंगे। कैसे, तो देखो ध्यान से। जो रे ऑफ लाइट हमारे ऑब्जेक्ट जी से चलेगी, जैसे ही वो इस पर्टिकुलर सरफेस पे मीट करेगी ना, it will bend away from the normal. Away क्यों बेंड करेगी? और क्योंकि ना अब की बार डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जा रही है, और वो कुछ इस तरह बेंड करेगी कि प्रिंसिपल एक्सिस को ना किसी पॉइंट पे मीट करेगी जिसको मैंने नाम दे दिया आई। और मैं बताना भूल गया, ये है हमारी प्यारी प्रिंसिपल एक्सिस, जहां पर ये प्रिंसिपल एक्सिस हमारे सरफेस एक्स वाई को मीट करेगी, उसका नाम मैंने दे दिया पी। पी क्या होता था? पोल। सी क्या है? सेंटर ऑफ कर्वेचर। और ओ क्या है? और हमारे ऑब्जेक्ट जी, इनको कैसे भूल जाए। तो इसके बाद लास्ट वीडियोस में हमने क्या किया था, जहां पर हमारा पॉइंट ए बना था ना, वो इस पर्टिकुलर पॉइंट से ना एक परपेंडिकुलर ड्रॉ की थी हमने हमारी प्यारी प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर, और जहां पर वो प्रिंसिपल एक्सिस को मीट की थी उसको मैंने नाम दिया था एम। और इस बार भी एम ही दे रहा हूं, कोई चोर बाजारी नहीं कर रहा। तो चलो अब एंगल्स के बारे में भी बताया जाए। जो एंगल इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच बन रहा है उसको मैं ले रहा हूं आई, वो एंगल ऑफ इंसिडेंस, और जो एंगल हमारी रिफ्रैक्टेड रे और नॉर्मल के बीच में बन रहा है उसको मैं ले रहा हूं आर, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। जो एंगल हमारी इंसिडेंट रे और प्रिंसिपल एक्सिस के बीच में बन रहा है उसको मैं ले रहा हूं अल्फा, वो भी जो एंगल हमारी रिफ्रैक्टेड रे और प्रिंसिपल एक्सिस के बीच में बन रहा है उसको मैं ले रहा हूं बीटा। और आपको भी पता है जो एंगल नॉर्मल और प्रिंसिपल एक्सिस के बीच में बन रहा है इसको मैं ले रहा हूं गामा। वो पिछली वीडियोस में भी यही नोटेशन यूज की थी, इस बार भी यही कर रहा हूं। तो अब ये तो बना ली हमने पूरी ray diagram. अब जो हमारा काम बचा ना वो सिंपल mathematics का बचा है, कैसे लगानी है अब ध्यान से देखो। In triangle A O C I plus alpha equals to gamma आ जाएगा अगर एक्सटीरियर एंगल की प्रॉपर्टी लगा ले हम लोग। उसी तरह अगर हम ट्रायंगल आई ए सी के अंदर देख लेना, वो gamma plus beta equal to R आ जाएगा। ध्यान से देखो ये कौन सी प्रॉपर्टी लगेगी, वर्टिकली ऑपोजिट, और नहीं कौन सी लगेगी, exterior angle property. Very good. अब अगर हमारे प्यारे पॉइंट ए के ऊपर स्नेल्स अंकल को याद करके उनका लॉ लगा लिया जाए ना, तो क्या आएगा, sine I into mu two equals to sine R into mu one. Oh very good. ओ मगर दोस्तों मैं आपको पिछली वीडियोस में भी बताता आया हूं, अब की बार फिर बता रहा हूं, जितने भी एंगल हम लोग इन पर्टिकुलर केसेस में डील कर रहे हैं ना, वो ये बहुत छोटे हैं, ये बहुत ज्यादा छोटे हैं, तो हम लोग इनको लिख सकते हैं I into mu two equals to R into mu one. Very good. और यहाँ पे ना आई की वैल्यू ऊपर से उठा के डाल दो, क्या आएगी, गामा माइनस अल्फा, और यहाँ पे आर की वैल्यू डाल दो गामा प्लस बीटा। और तो ये इक्वेशन बन गई। और ये एंगल भी इतने ज्यादा छोटे हैं, जैसे मैंने आपको पहले बताया, अगर थीटा बहुत ज्यादा छोटा हो ना, टेंडिंग टू जीरो हो, तो हम इसको थीटा को कुछ इस तरह लिख सकते हैं, उसको टेंजेंट थीटा भी मान सकते हैं। तो यहाँ पे मैं फिर वही कंसेप्ट लगा रहा हूं, तो यहाँ पे लिख रहा हूं tangent gamma minus tangent alpha into mu two equal to tangent gamma plus tangent beta into mu one. ओ भाई ये ट्रायंगल देखो, A M C, tangent gamma आ गया A M by M C, tangent alpha देखा जाए अगर In triangle A O M tangent alpha कितना आ जाएगा? A M by M O. और ट्रायंगल ए एम आई देख लेना, टेंजेंट बीटा कितना आ जाएगा? A M by M I. ओ शाबाश, ये सभी वैल्यूज उठाओ, इस इक्वेशन में डालो, आपके पास बचेगा A M by M C minus A M by M O into mu two equals to A M by M C plus A M by M I into mu one. Oh very good. ओ भाई ऊपर तो फिर ए एम की मौज लग गई, जैसे पिछली वीडियोस में लगती हुई आ रही है, तो लगाओ मौज। और फिर वही बात, और पी एम डिस्टेंस इतना ज्यादा छोटा है ना कि हम मान सकते हैं कि पी और एम ना एक तरह से एक ही पॉइंट है, वो बहुत ही ज्यादा पास होंगे ये दो पॉइंट, बहुत ज्यादा पास। तो जहां पे आपने एम लिखा है उसको पी के साथ रिप्लेस कर दो, तो क्या बचेगा? One upon P C minus one upon P O into mu two equal to one upon P C plus one upon P I into mu one. Very good. अब दोस्तों ध्यान दो, जो ये पी सी है, अब हमारी इंसिडेंट रे की डायरेक्शन जा रही है लेफ्ट से राइट, मगर मैं सभी डिस्टेंस मेजर करूंगा हमारे पोल से, और पीसी डिस्टेंस टुवर्ड्स लेफ्ट आ रहा है और इसकी वैल्यू है आर, मैग्नीट्यूड आर है, मगर मैं लिखूंगा क्या? माइनस आर। क्यों? क्योंकि opposite to the direction of incident ray move करना पड़ा है मेरे को। उसके बाद अगर पीओ देखूं वो कितना आएगा? माइनस यू, और अगर मैं पी आई की बात कर लूं वो क्या आ जाएगा? प्लस वी। शाबाश। तो दोस्तों अब पेन कॉपी उठाओ, इस फॉर्मूले के अंदर पीसी को डालो माइनस आर, पीआई को डालो प्लस वी, पीओ को डालो माइनस यू। ये सभी डालने के बाद ना एंड में आपके पास एक खतरनाक formula बचेगा, वो है minus mu two by U plus mu one by V equals to mu one minus mu two by R. और ये formula ना देखने में तो सिमिलर लग रहा है, मगर ना जज्बात बदल गए। पहले यहाँ पे माइनस म्यू वन आता था, लेकिन अब की बार ना यहाँ पे डेंसर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आ गया है। ध्यान से देख लो, ये formula फाइनल बन गया है, लेकिन ये किस केस के लिए बना है? अगर हमारा ऑब्जेक्ट एक डेंसर मीडियम में पड़ा हो। किस मीडियम में पड़ा हो? डेंसर मीडियम में। दोस्तों ये बात याद रखनी है, ये भूलनी नहीं है। तो मैं उम्मीद करता हूं आप सभी को ये वीडियो समझ आ गई होगी। अगर इसमें आपको कोई भी डाउट हो तो प्लीज नीचे दिए कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे शेयर कीजिए। Thank you.